दोस्तों, इस समय जो है पुलिस इनकाउंटर को लेकर के सबसे ज़्यादा बहस चल रही है। और बहस का विषय क्या है कि जो है, इस जाति का इनकाउंटर कर दिया पुलिस ने कि उस जाति का इनकाउंटर कर दिया पुलिस ने। तमाम चीज़ें बार बार कि इस जाति का क्यों कर दिया तो उस जाति का क्यों नहीं किया तो उस जाति का कैसे कर दिया, तमाम बड़ी बड़ी बातें लोग कर रहे हैं। मेरे दोस्तों, मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ। जितना मैंने पढ़ा है, जितना मैंने अनुभव किया है, जितना अब तक सीखा है, उस हिसाब से जो इनकाउंटर होता है वो विषम परिस्थितियों में होता है। ऐसी परिस्थितियों में होता है जब अपराधी जो है पुलिस पर जानलेवा हमला करता है और उस हमले से बचने का और कोई चारा नहीं होता है, तब पुलिस जो है उसके ऊपर जवाबी फायरिंग करती है और वो इनकाउंटर में मारा जाता है। कई बार ऐसा भी होता है कि पुलिस पुलिस वाले लोग जो है मार दिए जाते हैं, बहुत सारे घायल हो जाते हैं बहुत बड़े, बहुत मुठभेड़ों में। अब ऐसी परिस्थितियों में जबकि इनकाउंटर का माहौल है, चल रहा है फायर दोनों तरफ से, तो मुझे नहीं लगता है कि किसी भी पुलिस वाले के पास इतना समय उस समय होता है कि वह उस अपराधी की जाति पता कर सके। पुलिस जो इनकाउंटर करती है वो अपराधी समझ के करती है, जाति आप लोग जोड़ देते हैं कि इस जाति। अच्छा, जब वो अपराध करता है तो क्या दूसरी जाति का होता है? तब भी तो उसी जाति का होता है। आ, पुलिस मुठभेड़ करती है, मुठभेड़ के समय नौकरी नहीं देती है कि नौकरी पर सिजरा निकाल दिया जाए कि कितने इसमें जनरल के होंगे, कितने ओबीसी के होंगे, कितने एससी के होंगे, कितने एसटी के होंगे, कितने पूर्व सैनिक होंगे, कितनी महिलाएँ होंगी, कितने होमगार्ड के लोग हैं। ये सिजरा नहीं होता है वहां पर। जिस समय इनकाउंटर होता है ये सिजरा नहीं होता है उसके पास। और न ये होता है कि जो है इतने लोग इस इस बिरादरी के इनकाउंटर में मारे जा चुके हैं, अब की इस बिरादरी का नंबर, ये भी नहीं होता है। इसको पुलिस जातिगत आधार पर विभाजित नहीं कर सकती है। जातिगत आधार पर इनकाउंटर को पुलिस नहीं रोक सकती है। हाँ, रुक सकता है, मैं बताता हूं कौन रोक सकता है। इसको आप लोग रोक सकते हो, जिनको इस बात का दर्द है कि मेरी बिरादरी का गुंडा ज्यादा मारा जा रहा है, जिनको इस बात का दर्द है कि मेरे क्षेत्र का गुं, के गुंडे ज्यादा मारे जा रहे हैं, जिसको इस बात का दर्द है कि मेरी पार्टी के गुंडे ज्यादा मारे जा रहे हैं, उनको चाहिए कि वो संबंधित लोगों से, अपने समुदाय से, अपनी जात से, अपने धर्म से, हाँ जिसको लगता है कि मेरे धर्म के गुंडे ज़्यादा मारे जा रहे हैं, तो उनको चाहिए कि अपने समाज में, अपने क्षेत्र में, अपने धर्म में, अपनी पार्टी में इतनी जागरूकता पैदा करें, उनसे अपील करें कि भाई आप लोग अपराध छोड़ दीजिए। यकीन मानिए जिस दिन अपराध, अपराधी अपराध छोड़ देगा, पुलिस को कोई रुचि नहीं होगी कि वो उसका एनकाउंटर करे। वो अपराध करना छोड़ दे, पुलिस एनकाउंटर छोड़ देगी। तो जो आपका काम है उसको करिए, जागरूक करिए। अगर आपको दर्द हो रहा है कि हमारा गुंडा न मारा जाए, तो उसको बताइए कि भाई आप जो है सही रास्ते चलिए, गुंडई छोड़िए, अपहरण छोड़िए, लूट छोड़िए, डकैती छोड़िए, बलात्कार छोड़िए। और तब जब वो छोड़ दे, तब अगर पुलिस एनकाउंटर करे तब कहिए। राजनीति और आरोप अलग-अलग चीज़ है, लेकिन जो वास्तविकता है उसको इससे भिन्न है। आपके कहने से आपका गुंडा गुंडई नहीं छोड़ेगा। हाँ तो नहीं छोड़ेगा तो मारा जाएगा, निश्चित रूप से मारा जाएगा। और एक बात और कहना चाहता था, क्या मैं भूल रहा हूँ? मतलब जो कहना चाहता हूँ उसी बात को भूल रहा हूँ, तो मैं कहूँ क्या इसी वीडियो के मध्य में आ, कि अब अब भूल ही गया मुझे लगता है, तो मैं क्या कहूँगा अब। ये चीज़ देख लीजिए। बाकी आ, पुलिस शौक में इनकाउंटर नहीं करती है, उसको जीवन का भय होता है तब इनकाउंटर करती है। जय हिंद, जय भारत। हाँ तो समझाए वो अपने अपने कहन कि अपराध छोड़ दें, यही में भलाई है। <coughs> खांसी आई गई, वो अलग बात है।